ठीक है बच्चों, तो देखिए ये आपका क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट हो गया है, ठीक है। अब मैं देखता हूँ क्वेश्चन नंबर फाइव। तो क्वेश्चन नंबर फाइव जो है वो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और मतलब आप कह सकते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। अभी टू थाउजेंड जो आपका जो ये जो ट्वेंटी थ्री का एग्जाम हुआ है, तेईस वाला एग्जाम हुआ है, इसमें भी आपका इसका जो एग्जाम्पल में NCERT जो क्वेश्चन दिया हुआ, ठीक है ना, उसी को पूछा गया था एग्जाम में आपके, ठीक है ना। अब देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करेंगे। आप एक चीज देखो बेटा, आपको देखिए क्वेश्चन में क्या दिया, आपको क्वेश्चन में दिया है कि cos A minus sin A plus one upon cos A plus sin A minus one, और मुझे क्या प्रूव करना है, cosec A plus cot A, ठीक है ना। अब आप एक चीज, आप एक चीज देखो बेटा, आप ये देखिए cos A sin A plus one, cos A sin A और ये वन, यानी देखिए न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में जो आपको दिए गए हैं यहाँ पे Trigonometric फंक्शंस वो कैसे हैं, सेम है, ठीक है ना, ये चीज। तो आप देखिए जब भी इसको आप याद रखिए, जब भी ऐसा क्वेश्चन आपको मिल जाता है और स्टार्टिंग आपकी कॉस से हो रही है, देखिए ध्यान दीजिएगा, अगर स्टार्टिंग कॉस से हो रही है तो आप क्या करिए, आप न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर में क्या करिए बेटा, साइन से डिवाइड कर दीजिए। किससे डिवाइड कर दीजिए, साइन से। अब अगर सपोज यहाँ पर कॉस ना होकर के साइन होता तो मैं क्या करता, मैं साइन को डिवाइड करता किससे, कॉस से डिवाइड करता। हमेशा ध्यान रखिए स्टार्टिंग कॉस से हो रही है तो आप साइन से डिवाइड कर लीजिए, ठीक है ना, और स्टार्टिंग साइन से हो रही है तो कॉस से डिवाइड कर लीजिए, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। देखो बेटा अब इसका एलएचएस सॉल्व करेंगे हम लोग, ठीक है ना। तो एलएचएस को नोट कर लीजिए, तो cos A minus sin A plus one, ठीक है। अब इसको मैं डिवाइड कर रहा हूं किससे बेटा, साइन ए से, तो ये हो जाएगा sine A upon sine A upon sine A, ठीक है। इसी तरीके से डिनोमिनेटर में भी डिवाइड कर देंगे साइन से, तो ये हो जाएगा cos A upon sine A plus, यहाँ भी बेटा हो जाएगा कितना, sine A upon sine A minus, इसी तरीके से यहाँ भी कितना हो जाएगा, वन अपॉन साइन ए, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अब देखिए जो वैल्यू कैंसिल आउट होगी आप उसको कैंसिल कर दीजिए। ध्यान से देखिए साइन से साइन कैंसिल हो जाएगा, ये साइन से ये साइन कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, यहाँ तक। अब आप देखो कॉस अपॉन साइन मुझे पता क्या होता है, कॉट होता है, ठीक है। और देखिए यहाँ क्या बचेगा, minus one plus one upon sine कितना होता है बेटा, वन अपॉन साइन आपका होता है कॉसेक ए, ठीक है, ये चीज ठीक है यहाँ तक। इसी तरीके से कॉस अपॉन साइन ये भी कितना हो जाएगा, कॉट ए, और प्लस वन माइनस ये भी कितना हो जाएगा, कॉसेक ए हो जाएगा, ठीक है, यहाँ तक ठीक है इतना। अब आप एक चीज देखिए क्या कि आप उसमें ध्यान के रखना सेकंड स्टेप में कि देखिए जो न्यूमरेटर में जो वन है तो वन के प्लेस पर यहाँ पर देखिएगा ये जो वन है ना बेटा, ये वन, इस वन के प्लेस पर आप कॉट और कॉसेक की आइडेंटिटी हमेशा पुट करिए। अब अगर इसका सेकंड पार्ट होगा तो उसमें क्या होगा, उसमें यहाँ पर टेन और सेक बनेगा, तो मैं क्या करूंगा कि वन के प्लेस पर टेन और सेक की आइडेंटिटी पुट करूंगा। बाकी ये जो लिखा हुआ डिनोमिनेटर में इसमें कुछ भी आपको नहीं करना, जैसा लिखा वैसा लिखा रहने दीजिए, ठीक है, ये चीज। अब देखो जब मैं यहाँ पे आइडेंटिटी पुट करूंगा तो किस तरीके से बनेगा बेटा, देखिए ये हो जाएगा आपके पास cot A plus cosec A, इसको मैंने एक ब्रैकेट में कर लिया माइनस, और वन के प्लेस में मैं आइडेंटिटी पुट करूँगा कॉसेक और कॉट की, तो आइडेंटिटी आपको पता ही है क्या होती है, cosec square A minus cot square A, ये चीज, ठीक है। अब आप एक चीज देखिए यहाँ पे, इसी तरीके से यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिल्कुल डिक्टो ऐसे लिख दीजिए, ठीक है ना। तो ये आपका हो जाएगा कॉट ए, अच्छा यहाँ पे कॉट है, ये थोड़ा सा गलत हो गया था, यहाँ पे कॉट है ये, ठीक है, कॉट ठीक कर लीजिएगा इसको। यहाँ पर ये आपका है कॉट ए, ठीक है, तो यहाँ भी ऐसे लिखा रहेगा cot A plus one minus cosec A, ठीक है, ये चीज। अब आप एक चीज देखो बेटा, फॉर्मूला बन गया मेरे पास क्या, देखो यहाँ फॉर्मूला बन गया A square minus B square, A plus B A minus B. तो देखिए ए प्लस बी यहाँ से और ए प्लस बी यहाँ से कॉमन हो जाएगा हमारे पास, और जब ए प्लस बी कॉमन हो जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा cot A plus cosec A, ये मैंने कॉमन ले लिया, ठीक। अब यहाँ पर क्या बचा, यहाँ तो बचेगा वन और माइनस, जब आप ए माइनस बी ओपन करेंगे तो बाहर माइनस है तो साइन क्या होंगे, चेंज हो जाएँगे, तो cosec A plus cot A, इसी तरीके से यहाँ पे क्या बचेगा, cot A plus one minus cosec A, ठीक। अब आप चेक करिए, देखिए cosec A cosec A plus one और प्लस कॉट, तो ये जो वैल्यू होगी ये वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी, कैंसिल हो जाएगी, और हमारे पास क्या बचेगा, cot A plus cosec A. और देखिए यही आपको क्वेश्चन में प्रूव करना था, ठीक है, बस आप लिख देंगे हैंस प्रूव्ड, ठीक है, यहाँ से, तो ये आपका क्वेश्चन नंबर फाइव कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए question number six, question number six की टाइप को भी समझना इंपॉर्टेंट है बेटा। देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स की जो टाइप होती है, आप देखिए यहाँ भी बिल्कुल डिक्टो सेम, देखिए जो ऊपर लिखा हुआ जस्ट वही नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है, डिनोमिनेटर में लिखा हुआ है, यानी कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में वैल्यू कैसी है, सेम है। तो जब ये वैल्यू आपकी वजह से वन प्लस साइन है तो वन माइनस कॉस भी हो सकता है, ठीक है ना। तो जब भी ऐसा हो तो आप क्लास नाइन में सीख के आए थे क्या बेटा कि रेशनलाइज करना, यानी कि अपोजिट साइन से मल्टीप्लाई करना, ठीक है। तो आप क्या करिए, इसमें भी अपोजिट साइन से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ से मैं एल एच एस सॉल्व करूँगा, तो मैं क्या करूँगा कि रूट में ही मल्टीप्लाई कर दूँगा, one plus sine A upon one minus sine A into, अब वन माइनस साइन ए देखिए डिनोमिनेटर में लिखा हुआ है, अपोजिट साइन से मल्टीप्लाई, तो one plus sine A upon one plus sine A, ठीक है, ये चीज ये हुआ। अब देखो भाई, अब मुझे पता है कि जब मैं वन प्लस साइन ए का multiply one plus sine A में करूँगा तो ए प्लस बी और ए प्लस बी क्या हो जाएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ठीक है, और a minus B A plus B, यानी कि ये हो जाएगा बेटा हमारे पास क्या, one minus sine square A, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, अब देखिए इसको आप कैसे लिख सकते हैं, ये तो ऐसे लिखा रहेगा one plus sine A whole square, और मुझे पता है क्या कि one minus sine square A क्या होता है बेटा, कॉस स्क्वायर ए, ठीक है। अब आप रूट हटाएँगे तो क्या होगा, स्क्वायर आपका रिमूव हो जाएगा, तो one plus sine A upon cos A, ठीक। अब आप इसको देखिए अलग लिखिए तो आपको पता है वन अपॉन, इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, वन अपॉन कॉस ए, और कैसे लिख सकते हैं sine A upon cos A. अब देखिए वन अपॉन कॉस ए क्या होता है बेटा, सेक ए, और प्लस साइन अपॉन कॉस क्या होता है, टेन ए, ठीक है, क्लियर है। तो देखिए ये तो आपको प्रूव करना था, ये भी आपका हो गया कंप्लीट, ठीक है। आप इसको अच्छे से नोट करते जाएँ, साथ साथ प्रूव भी करते जाएँ। अगर कोई प्रॉब्लम आई तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ भी सकते हैं, ठीक है ना। मैं नेक्स्ट वीडियो में आपका इसका अलग जो है आपकी जो, जो भी प्रॉब्लम होगी उसको मैं डिस्कस कर दूँगा, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन बहुत इंपॉर्टेंट है, आईसीएसई जो क्लास टेंथ की जो एमएल वाल की बुक है, अगर आप देखेंगे तो उसमें भी ये क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, ठीक है। और आईसीएसई में भी ये क्वेश्चन काफी पूछा जाता है, ठीक है। देखिए कैसे करेंगे, देखो बहुत ही सिंपल है। आप एक देखो जो मुझे प्रूव करना वो क्या दिया हुआ है, टेन थीटा। अब आपको पता है जो टेन होता है, टेन ये कब आता है, टेन आता है बेटा जब होना चाहिए क्या कि sine upon cos, sine upon cos बना लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब आप देखो यहाँ से क्या कि देखिए अगर मैं एलएचएस को सॉल्व करता हूँ, एलएचएस को, ठीक है। अब जब मैं एलएचएस को सॉल्व करूँगा तो देखिए अगर मैं साइन थीटा कॉमन ले लेता हूँ, ठीक है ना, यहाँ से, तो यहाँ क्या हो जाएगा one minus two sine square theta, ये चीज, ठीक है, ये हो जाएगा हमारे पास यहाँ पर। भाई देखिए यहाँ से, देखिए यहाँ से मैंने क्या किया, साइन और साइन यहाँ से कॉमन ले लिया, तो यहाँ क्या बचा one minus two sine square theta. इसी तरीके से मैं कॉस थीटा कॉमन लेता हूँ तो यहाँ क्या बचेगा two cos square theta minus one, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब ये बताइए, देखिए आपको पता है साइन अपॉन कॉस क्या होता है बेटा, टेन होता है, देखिए ठीक, तो टेन तो बन चुका है। अब मतलब जो बची हुई ये जो वैल्यू है, ये वाली जो वैल्यू हमारे पास बची है, ये जो वैल्यू बची है, बस इसको मैं क्या करना है, कैंसिल आउट करना है किसी ना किसी तरीके से, ठीक है। तो कैसे करेंगे, देखिए किसी एक को चेंज करें, ठीक है ना, या तो साइन को चेंज करिए, कॉस को, दोनों को चेंज नहीं करना, वरना फिर से आप वहीं पहुँच जाएँगे उसी क्वेश्चन पे, ठीक है, ये चीज। तो किसी एक को चेंज करेंगे। देखिए हमने क्या किया बेटा कि वन माइनस टू और साइन को मैं कैसे लिख सकता हूँ, one minus cos square theta, और ये हो जाएगा cos square theta minus one, ठीक है, इतना। तो देखिए ये हो जाएगा आपके पास टेन थीटा। अब जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए टू का मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस टू और प्लस वन, तो बचेगा माइनस वन, और माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो ये हो जाएगा two cos square theta minus one, और नीचे भी कितना हो जाएगा two cos square theta minus one, ठीक है। तो ये इससे कैंसिल हो जाएगा और आपके पास कितना आंसर आ गया बेटा टेन थीटा। तो यही आपको प्रूफ करना था टेन थीटा, ठीक है, तो ये भी आपका प्रूफ हो गया, ठीक, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर एट।
ठीक है ना, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। NCERT के देखिए जितने भी क्वेश्चन हैं एग्जाम्पल प्लस एक्सरसाइज आप इसको अच्छे से लगाइए, ठीक है। आपके एग्जाम में लगभग लगभग इसी टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। ये चीज अभी हम लोग इसकी मोस्ट इंपॉर्टेंट जो सीरीज है उसको भी इसके इस वीडियो के बाद उसको भी कवर करेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आप क्या करिए बेटा, देखिए a plus b whole square, ठीक है ना, a प्लस बी का होल स्क्वायर दोनों ओपन कर लीजिए और जो भी आइडेंटिटी आपकी बन रही हो आइडेंटिटी को पहचानिए, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए कैसे, जब मैं इसको ओपन करूंगा a plus b whole square, तो कैसे लिखूंगा बेटा, a square plus b square plus two a b, तो two sine A into cosec A, ठीक है ना, ये चीज यहाँ पे ये हो जाएगा, ठीक है। अब देखो इसी तरीके से सेकंड ब्रैकेट में भी ओपन करेंगे, cos A plus cos A का होल स्क्वायर, तो a square plus b square plus two a b, ठीक है, ये हो गया इतना ओपन जब मैं एलएचएस को सॉल्व कर रहा हूं, ठीक है, ये चीज। अब आप एक चीज देखो, यहाँ पे मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में बताया था क्या कि sine A into cosec A अगर एंगल सेम है तो वैल्यू क्या होती है, वन होती है। Cos A into sec A अगर एंगल सेम है तो वैल्यू क्या होती है, वन होती है। तो यानी ये भी वन हो गया, ये भी वन हो गया। अभी यहां देखो बेटा, sine square A plus cos square A की वैल्यू भी क्या होती है, वन होती है, ठीक है, ये चीज। तो ये आपके पास हो जाएगा sine square A plus cos square A one. इसी तरीके से यहाँ पे टू और प्लस टू, ये ठीक है। अब जो बचा हुआ है उसको लिख लेते हैं कॉसेक स्क्वायर, देखिए आपके पास क्या बच रहा है बेटा, कॉसेक स्क्वायर ए और प्लस सेक स्क्वायर ए, ठीक है। अब इसको ऐड करते हैं, two plus two four plus one कितना हो जाएगा, फाइव प्लस। अब कॉसेक को मैं जानता हूं आइडेंटिटी क्या होती है, one plus cot square A, और सेक स्क्वायर ए के प्लेस पे क्या लिख सकते हो, one plus tan square A, ठीक है। तो देखिए five plus one six, six plus one seven, तो ये आपका आंसर आ गया seven plus cot square A plus tan square A, hence proved, ठीक है। सिंपल है बहुत ही ज्यादा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा, question number nine. Question number nine कैसे सॉल्व करना है, देखो क्वेश्चन नंबर नाइन में मैं क्या करूंगा कि एलएचएस और आरएचएस दोनों को सेपरेट यानी अलग अलग सॉल्व करूंगा, ठीक है। देखिए तो जब हम कॉसेक को कैसे लिख सकते हैं, one upon sine A minus sine A ऐसे लिखा रहेगा बेटा, ठीक है। और सेक को कैसे लिख सकते हैं, one upon cos A minus cos A, ठीक है। चलो अब देखो जब मैं इसको एलसीएम लूंगा तो ये हो जाएगा one minus sine square A, ठीक है, और यहां पर क्या बचेगा, साइन ए, ठीक है।
और सेकंड ब्रैकेट जब एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा one minus cos square A, और यहाँ पर भी क्या बचेगा, कॉस ए, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है सभी को। अब आप बताइए वन माइनस साइन स्क्वायर है, आपने आइडेंटिटी पढ़ी हुई, क्या होता है, कॉस स्क्वायर ए, ठीक है, ये साइन ए हो जाएगा इनटू, ऐसे ही one minus cos square A क्या होता है, साइन स्क्वायर ए, और ये बेटा क्या हो जाएगा, कॉस ए हो जाएगा, ठीक है, ये चीज। अब देखिए यहाँ पे कॉस से कॉस, साइन से साइन कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास एलएचएस में क्या बचेगा, sine A into cos A, ठीक है। ये अब मैं देखिए जो मुझे, जो मुझे सेकंड साइड दी गई मैं इसको यहाँ से सॉल्व करूँगा, आरएचएस को सॉल्व करूँगा। देखिए टेकिंग आरएचएस, ठीक है, तो one upon tan A plus cot A, ठीक है बेटा। तो देखो तो टेन ए को मैं कैसे लिख सकता हूं, sine A upon cos A plus cos A upon sine A, यहां तक ठीक है। अच्छा अब आप एक चीज देखो यहाँ पे क्या कि देखो जब आप एलसीएम लोगे तो ये हो जाएगा sine square A plus cos square A, और यहाँ क्या बचेगा, sine A into cos A. अब आपको पता है sine square A plus cos square A क्या होता है, वन होता है, तो हमारे पास क्या बचेगा, sine A into cos A. तो आप यहां से क्या लिख सकते हैं क्या बेटा कि hence LHS is equal to RHS, ठीक है। तो ये भी आपका प्रूफ हो गया कि एलएचएस है जो वो आरएचएस के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए आपके एक्सरसाइज का जो लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टेन, इसको भी देखते हैं। इसके बाद आपकी जो NCERT वो कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है ना, और सभी लेक्चर्स आपके यहाँ पर अपलोड हो चुके हैं, ठीक है ना, तो आप उनको देखते रहिए, जो भी डाउट हो पूछते रहिए, ठीक है। अभी इसके हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज भी करेंगे जो आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, ठीक है बेटा। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन क्या है। देखिए अगर मैं इसको सॉल्व करता हूँ वन प्लस टेन स्क्वायर को, तो वन प्लस टेन स्क्वायर को आप कैसे लिख सकते हैं, आपको आइडेंटिटी पता है क्या होती है, सेक स्क्वायर ए। ऐसे ही वन प्लस कॉट को क्या लिख सकते हो, कॉसेक स्क्वायर ए। अब आप एक चीज देखो बेटा, क्या देखिए अगर आप देखिए सेक स्क्वायर को मैं लिख सकता हूँ one upon cos square A और कॉसेक को लिख सकता हूँ one upon sine square A. जब आप मल्टीप्लाई करते हैं इस तरीके से तो ये हो जाएगा sine square A upon cos square A, और इसकी वैल्यू क्या होती है, टेन स्क्वायर ए। तो देखिए तो जो फर्स्ट आपके पास है, ये जो फर्स्ट आप यहाँ पे था, ये आपने क्या कर लिया, इसको प्रूव कर दिया है, ठीक है। फर्स्ट पार्ट आपका ये हो गया, ठीक। अब देखिए जो सेकंड वाला, अब मैं क्या करूंगा, देखिए यहाँ ध्यान दीजिए, अब मैं इसको यहाँ से सॉल्व करूंगा और इससे ये लाऊंगा, तो इससे होगा क्या कि भाई देखिए अगर a इक्वल टू बी के है और b इक्वल टू सी के है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि a equal to b equal to c automatic proof हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। तो चलिए तो इसको भी सॉल्व करते हैं, इसका जो सेकंड पार्ट है। देखो बेटा देखिए तो कैसे सॉल्व किया, देखिए अगर मैं वन प्लस टेन को क्या लिख सकता हूँ, देखो मैं वन प्लस टेन को कैसे लिख सकता हूँ, मैंने क्या किया कि मैं टेन को लिख लूँगा sine A upon cos A, इसी तरीके से मैं कॉट को भी लिखा लिख सकता हूँ cos A upon sine A, और जो होल स्क्वायर है वो ऐसे लिखा रहेगा, ठीक है, ये जो होल स्क्वायर है वो ऐसे लिखा रहेगा, ठीक। अब आप इसको एलसीएम लेके सॉल्व करिए तो ये हो जाएगा आपके पास cos A minus sine A, ठीक है, अपॉन कॉस ए, ठीक है। इसी तरीके से जब आप नीचे एलसीएम लेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा sine A minus cos A upon sine A whole square. देखिए अगर मैं माइनस कॉमन कर लूं, अगर मैं माइनस कॉमन कर लूं तो ये जो वैल्यू होगी वो इस वैल्यू से क्या हो जाएगी, कैंसिल हो जाएगी। तो देखिए हमारे पास क्या बचा, minus sine A upon cos A, ठीक है ना। देखिए हमारे पास क्या बचेगा बेटा कि minus sine A upon cos A का होल स्क्वायर और माइनस टेन ए का होल स्क्वायर जब आप करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, टेन स्क्वायर ए, क्योंकि माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया। तो आप यहाँ से लिख सकते हैं क्या बेटा कि ये जो तीनों ही टर्म होंगे ये जो आपको दिए गए हैं, ठीक है ना भाई, ये भी इसकी वैल्यू भी टेन स्क्वायर आ गई है और इसकी वैल्यू भी टेन स्क्वायर आ गई, यानी तीनों ही आपस में कैसे हो गए, इक्वल हो गए, ठीक है। तो ये आपका चैप्टर कंप्लीट हो गया है NCERT का, जो Trigonometry चैप्टर है, पूरे क्वेश्चन मैंने आपको करा दिए हैं। बाकी इसकी सीरीज हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक आप जो चैनल से जुड़े रहें बेटा और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर करते रहें, ठीक है ना। अब वीडियो अच्छा लगे तो एक बार लाइक भी करते रहें, ठीक है। Thank you.